So hey guys welcome back. तो गाइस इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि किस तरीके से हम लोग यहाँ पे जब भी installation करते हैं विंडोज़ का, और यहाँ पे विंडोज़ 11 का मैं यहाँ पे installation कर रहा था, तो कुछ इस तरीके से यहाँ पे हमारा ड्राइवर शो नहीं हो रहा है। तो इसका सॉल्यूशन हम आज लेकर के आए हैं गाइस कि किस तरीके से हम लोग यहाँ पे सेटअप करेंगे, ठीक है, और क्या कुछ मेरे को यहाँ पे करना होगा उस तरीके से हमारा यहाँ पे जो भी ड्राइवर है, अगर मैं यहाँ पे रिफ्रेश करके आप लोग एक बार दिखाऊं तो यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा कोई भी ड्राइवर आपको शो नहीं होगा। तो अभी मैं इसको अगर यहाँ पे लोड ड्राइवर करते हैं तो कुछ इस तरीके से हमारा यहाँ पे ड्राइवर का कुछ मतलब लोकेशन वगैरह मांगता है ब्राउज करने से। तो क्या कुछ अभी हम लोग यहाँ पे करेंगे गाइस जिससे अभी हमारा यहाँ पे जो भी मतलब प्रॉब्लम हो रहा है वो हमारा सॉल्व हो जाएगा। तो गाइस इसके लिए मैं आप लोगों को पहले लेकर के चलता हूँ अपने दूसरे पीसी पे, और वहाँ पे हम लोग कुछ मतलब माइक्रोसॉफ्ट का, इंटेल का ऑफिशियली हम लोग को थोड़ा मतलब कि कुछ सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करना होगा। उसके बाद हम लोग अपने बूटेबल पेन ड्राइव में थोड़ा मोड़ा सेटअप करेंगे। उसके बाद हम लोग क्या कुछ करने वाले हैं उन सारी चीज़ों को हम लोग यहाँ पे देखने वाले हैं। तो चलिए मेरे से मेरे फटाफट से दूसरे स्क्रीन पे। सो ऑलराइट गाइस, जैसे कि मैं अभी अपने दूसरे पीसी पे आ चुका हूँ, ठीक है, और यहाँ पे सबसे पहले मैं क्या करने वाला हूँ कि यहाँ पे आ जाता हूँ अपने ब्राउज़र के ऊपर, ठीक है, और यहाँ पे ब्राउज़र के ऊपर आपको कुछ इस तरीके से यहाँ पे टाइप कर देना है Intel rapid storage technology driver, ठीक है। जैसे आप इसको कर लोगे कुछ इस तरीके से और हिट इंटर करते हैं तो सबसे टॉप में आपको यहाँ पे इंटेल ऑफिशियली साइट का यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा लिंक। इस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे गाइस तो कुछ इस तरीके से आप देख सकते हैं यहाँ पे download setup S T R dot E X C, ठीक है, इसको आपको इंस्टॉल करना होगा गाइस। और यहाँ पे आपको क्या कुछ करना है वो मैं आपको बता दूँ। देख सकते हैं कि ये आपका इंस्टॉल्ड हो चुका है। अभी मैं यहाँ पे इंसर्ट करके रखा हुआ हूँ जो भी हमारा बूटेबल यहाँ पे विंडोज़ 11 का ड्राइवर है, ठीक है, जो भी हमारा पेन ड्राइव है इसको मैं यहाँ पे इंस्टॉल करके रखा हुआ हूँ। अभी आपको क्या करना है कि जो अभी हमारा यहाँ पे डाउनलोड हुआ है इसको सिंपली मूव करना है। कुछ भी आप लोग को इसको रन नहीं, installation कुछ नहीं करना है। सिंपली आपको यहाँ से कट कर लेना है और किसी अदर ड्राइवर पे रखेंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा। यहाँ से डाउनलोड से हटा करके मैं कुछ अपने इस ड्राइवर में, अपने डी ड्राइव में यहाँ पे रख लेता हूँ, ठीक है। तो देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारा डी ड्राइव में आ गया है। आप लोग भी किसी भी अदर ड्राइवर में रख सकते हैं एक्सेप्ट सी, ठीक है। तो यहाँ पे मेरा यहाँ पे सेटअप आर एस टी करके यहाँ पे जो एप्लीकेशन है ये हमारा आ चुका है। नेक्स्ट थिंग आपको क्या करना है गाइस कि सिंपली आपको इसी लोकेशन पे कमांड प्रॉम्प्ट ओपन करना है। तो उसके लिए सिंपल है गाइस, जिस भी लोकेशन में आपको अगर ओपन करना रहता है तो सिंपली आपको यहाँ पे चले जाना है और कुछ इस तरीके से सी एम डी टाइप करके इंटर कर देना है। जिससे अभी क्या होगा कि देख सकते हैं कि हमारे डी ड्राइव के साथ मतलब सेम लोकेशन पे ही हमारा प्रॉम्प्ट जो है वो ओपन हो जाता है।
अभी यहाँ पे मेरे को कुछ कमांड रन करना होगा, वो कमांड मैं आप लोग को डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है। तो सिंपली वो जो कमांड है वो ये है कि setup S T R dot E X C extract driver, ठीक है। यहाँ पे हम लोग को ड्राइवर जो हमारा ये है इसके अंदर हम लोग को एक्सट्रैक्ट करना होगा इसे सारे फाइल को, क्योंकि इंटेल ने यहाँ पे गाइस इससे मतलब कि एप्लीकेशन के अंदर सारा कुछ इनक्रिप्ट कर चुका है, इसलिए हम लोग को अभी जो भी मतलब विंडोज़ का installation हो रहा है, विंडोज़ इलेवन का installation हो रहा है, तो अपने को ड्राइवर देखने के लिए नहीं मिलता है, जिससे हमारा मतलब जो भी हमारा ड्राइव रहता है, A drive, C drive, D drive, वो हमारा हाइड हो जाता है। तो अभी हमको इसी एप्लीकेशन के अंदर से मतलब एक्सट्रैक्ट करके निकालना है। तो सिंपल है गाइज, इसके लिए हम अपने को वापस से प्रॉम्प्ट पे आ जाना है और लोकेशन एक बार आप लोग मेक श्योर रहें कि लोकेशन आपका वही रहना चाहिए जिधर आपका ये ई एक्स ई फाइल है, ठीक है। और सिंपली आकर के जो भी मैं यहाँ पे कमांड है वो यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। आप लोगों को कमांड मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा, आप लोग सिंपली वहाँ से भी कॉपी कर सकते हो, ठीक है। तो अभी आपको सिंपली हिट इंटर करना होगा। जैसे आप हिट इंटर करोगे गाइस तो यहाँ पे आपका एक्सट्रैक्टिंग के लिए कुछ इस तरीके से आपका आ जाएगा। तो आपको यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। अभी जैसे आप यस पे करोगे गाइस तो कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पे पॉपअप देखने के लिए मिल जाएगा, ठीक है। और उसके बाद ये डिसेबल ऑटोमेटिक हो जाएगा। डिसेबल जैसे ही होता है गाइस तो आपको अब इसको क्लोज कर देना है और इसके अंदर एक्सट्रैक्ट आ जाना है और फाइंड करना है गाइस अपने ड्राइवर जहाँ पे भी आप मतलब ई एक्स ई को रखे हो वहाँ पे आपको एक फाइल बन के मिल जाता है गाइस। तो सिंपली मैं इसको एक बार फाइंड कर लेता हूँ। तो जो आपका मतलब था इसी नेम से रहेगा, जो आपका मतलब कि यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे सेटअप है आर टी एस के यहाँ पे है, वही यहाँ पे देख सकते हैं एक्सट्रैक्टेड करके आ चुका है और इसके अंदर बहुत सारा फाइल्स एंड फोल्डर मिल जाता है। तो अभी आपको क्या करना है गाइस कि सिंपली इसको कट कर लेना है यहाँ से और अभी आपको सिंपली जो भी आपका पोर्टेबल है बना हुआ, ठीक है,
यहाँ पे सिंपली आपको ओपन करना है इसको और यहाँ पे आकर के देख सकते हैं कि सारा फाइल एंड फोल्डर यहाँ पे हमारा पोर्टेबल है। और यहाँ पे मैं सिंपली अभी राइट क्लिक करके यहाँ पे सिंपली पेस्ट कर दूंगा। जो अभी मैं सिंपली कॉपी किया था वो सारा हमारा यहाँ पे पेस्ट हो जाएगा। उसके बाद अभी हम लोग सिंपली क्या करेंगे कि ये सारा पेस्ट हो जाने के बाद हम सिंपली अपने पोर्टेबल जो डिवाइस है हमारा इसको मैं सिंपली इजेक्ट कर दूंगा अपने इस पीसी से और सिंपली इंसर्ट करूंगा अपने दूसरे वाले पीसी पे।
सो गाइस मैं यहाँ पे आ चुका हूँ अपने दूसरे पीसी के ऊपर, जिसके ऊपर मेरे को यहाँ पे विंडोज अभी मतलब इंस्टॉल करना था। तो सबसे पहले मैं अपने जो भी मेरा पेन ड्राइव है, जो अभी मैं यहाँ पे रिसेंटली इसके अंदर फाइल डाला हूँ, इसको मैं सिंपली अभी यहाँ पे इंसर्ट कर देता हूँ कुछ इस तरीके से। और जैसे मैं यहाँ पे इंसर्ट करूंगा गाइस तो अभी मेरे को यहाँ पे मतलब कि रीस्टार्ट करना होगा और जो भी हमारा बूटेबल मेनू है उसके अंदर मेरे को स्विच हो जाना पड़ेगा। तो सबसे पहले मैं अगर आप लोग को दिखा दूं यहाँ पे फाइल मैनेजर के ऊपर, तो यहाँ पे अभी हमारा ये हमारा विंडोज जो है वो यहाँ पे शो हो गया है। और अभी रिसेंटली मैं आप लोगों को दिखाया था कि मैं कुछ ये फाइल इसके अंदर डाला था। तो नेक्स्ट स्टेप के लिए अभी हम लोग क्या करते हैं गाइस कि फटाफट से इस विंडो को जो है जो वो रिस्टार्ट पे डालते हैं और जो भी आपका बूटेबल मतलब कि बटन रहेगा जिसे आप लोगों को बूटेबल मेनू मिलता है उस पर आप लोगों को सिंपली स्विच हो जाना पड़ेगा। तो मेरा यहाँ पे एचपी का है तो मैं ई बटन को मल्टीपल टाइम क्लिक करते रहूँगा। तो जैसे मैं इस पर क्लिक करूँगा गाइस तो यहाँ पे मेरा जो बूटेबल मेनू रहता है वो हमारा यहाँ पे अपेयर हो जाएगा। तो मैं थोड़ा सा वेट कर लेता हूँ, हमारा यहाँ पे बूटेबल मेनू आने वाला है। तो देख सकते हैं कि यहाँ पे सारा कुछ हमारा आ चुका है। अभी सिंपली मेरे को यहाँ पे F9 प्रेस कर देना है, जिससे मैं यहाँ पे चला जाऊंगा बूटेबल मेनू के अंदर। तो गाइस देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारा सैंडिस्क का जो मतलब पेन ड्राइव है वो हमारा यहाँ पे आ चुका है। अभी मेरे को सिंपली यहाँ पे हिट इंटर कर देना है। तो जैसे मैं हिट इंटर करूंगा गाइस तो यहाँ पे हमारा जो नेक्स्ट प्रोसीजर होगा वो सारा कुछ यहाँ पे हमारा अपेयर हो जाएगा। सो गाइस देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारा जो विंडोज का installation है, सेटअप मोड जो है वो हमारा यहाँ पे आ चुका है। तो अभी मैं यहाँ पे सिंपली टाइम एंड फॉर्मेट को यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ मैं अपने हिसाब से। तो मैं यहाँ पे फटाफट से इंग्लिश इंडिया फाइंड कर लूंगा। तो मेरे को यहाँ पे मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ अपने हिसाब से और यहाँ पे सिंपली नेक्स्ट पे कर देंगे। और यहाँ पे सेकंड स्टेप में आपको इंस्टॉल नाउ का एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा। तो सिंपली मैं इस पे इंस्टॉल नाउ पे क्लिक कर दूंगा। तो अभी मेरा यहाँ पे जो सेटअप है वो हमारा स्टार्ट होने वाला है। देख सकते हैं कि यहाँ पे लिख करके आ रहा है सेटअप इज स्टार्टिंग, ठीक है। इसके बाद ही हमारा जो वहाँ पे ड्राइवर लोड होता है वो चीज़ हमारा यहाँ पे आ जाता है गाइस। तो मैं यहाँ पे सिंपली एक्सेप्ट करके नेक्स्ट पे क्लिक कर दूंगा और यहाँ पे कस्टम installation मैं यहाँ पे करने वाला हूँ, तो सिंपली इस पे क्लिक कर दूंगा। देख सकते हैं कि अभी हमारा यहाँ पे एमपीटी है, इसको अभी लोड करने के लिए काफी इजी अभी हमारा यहाँ पे हो चुका है। मैं सिंपली यहाँ पे लोड ड्राइवर पे क्लिक कर दूंगा और यहाँ पे आपको ब्राउज पे आ जाना है, ठीक है। इस स्टेप को गाइस मिस मत कीजिएगा, यहाँ पे आपको ब्राउज पे आना है और जो भी अभी मैं यहाँ पे पोर्टेबल है आपको इस तरीके से एक्सपेंड करना है। तो देख सकते हैं गाइस कि जो मैं पेन ड्राइव में अभी पेस्ट किया था फोल्डर वो आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। तो सिंपली आपको यहाँ पे एक्सट्रैक्ट करना है इसको, जो प्रोडक्शन है उसको भी एक्सट्रैक्ट करना है और जो भी आपका विंडोज 10 11 जो भी यहाँ पे आपको दिखता है फोल्डर उसको एक्सपेंड करते चले जाना है। यहाँ पे ड्राइवर का एक ऑप्शन मिल जाएगा, तो आपको यहाँ पे मल्टीपल ड्राइवर देखने के लिए मिल जाएगा। तो सबसे लास्ट में आपको यहाँ पे देख सकते हैं गाइस कि VMD यहाँ पे एक आपको देखने के लिए फोल्डर मिल रहा है, इसको आपको सिंपली सिलेक्ट कर देना है। देन आपको यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देना है। तो जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे गाइस तो देख सकते हैं यहाँ पे select the driver to install. तो मैं यहाँ पे जो बाय डिफॉल्ट आपका फर्स्ट वाला है इसको मैं यहाँ पे कंटिन्यू रहने दूंगा। देन यहाँ पे हम लोग नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। तो जैसे मैं यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करूंगा गाइस तो यहाँ पे मेरा थोड़ा सा टाइम लेगा और यहाँ पे जो भी हमारा ड्राइवर जो नहीं शो हो रहा था वो सारा कुछ यहाँ पे शो हो जाएगा। तो मैं थोड़ा सा वेट कर लेता हूँ और यहाँ पे देख लेते हैं कि हमारा ड्राइवर आता है कि नहीं। तो जी हाँ गाइस, देख सकते हैं कि मेरा सारा का सारा ड्राइवर यहाँ पे आ चुका है। अब मैं यहाँ पर से इजीली नेक्स्ट स्टेप कर सकता हूँ और जो भी installation प्रोसेस है उसको मैं यहाँ पे कैरी ऑन कर सकता हूँ। सो गाइस इस वीडियो में इतना ही। अगर आप लोगों को कंप्लीट installation वीडियो चाहिए तो आप लोग Comment कर सकते हैं, मैं आप लोग के लिए वीडियो बना दूंगा। सो गाइस वीडियो अगर आप लोग को हेल्पफुल लगता है गाइस तो hit the like button and do subscribe my channel. So guys मिलते हैं ऐसे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।